Hello guys, welcome back to my channel. और आज मैं Srajan Srivastava आपको MID की सेटिंग्स के बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। तो आपको MID की सेटिंग्स खोलने के लिए आपको राइट वाला ट्रिप प्रेस करना होगा लॉन्ग टाइम के लिए, सेवन टू एट सेकेंड्स के लिए। तो यहाँ पे कुछ ऐसा खुल गया इंटरफेस, आप देख सकते हैं। इसमें पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा डिस्टेंस यूनिट आ रहा है। तो इसका मतलब है हम लोग को अगर इसको खोलना है, मतलब उस ऑप्शन को अगर हम लोग को ओपन करना है तो हम लोग को एक बार हम लोग का ट्रिप दबाना पड़ेगा। तो इस पे आ रहा है किलोमीटर माइल्स, तो मैंने किलोमीटर सेट कर रखा है। इसका मतलब है आपको अपनी कार ने कितनी डिस्टेंस कवर करी है टोटल, वो आपको किलोमीटर में देखना है कि माइल्स में देखना है। तो अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की। तो दूसरा ऑप्शन आ रहा है फ्यूल इकोनॉमी। इसमें आप देख सकते हैं, इसमें भी सेम वही सीन है। किलोमीटर लीटर में आपको देखना है फ्यूल अपना, लीटर हंड्रेड किलोमीटर में देखना है कि एमपीजी देखना है, जो कि you, you, UK का यूनिट है। उसके बाद बात कर लेते हैं लैंग्वेज की। तो यहाँ पे इंग्लिश, सारी जो भी लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करनी हो कर सकते हैं आप। तो अभी इंग्लिश सिलेक्ट है। अब बात करते हैं फ्यूल रीसेट की। मतलब इसमें ये बता रहा है कि आप फ्यूल कब रीसेट करना चाहते हैं। जैसे ही आपकी गाड़ी में रिफ्यूलिंग हुई हो तो उसके बाद अपने आप ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा कि ट्रिप ए के साथ कि मैनुअली जब आप खुद करना चाहें तब। तो मैंने मैनुअली सेट कर रखा हुआ है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर इसमें आपको दिख रहा है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का ऑप्शन। इसका मतलब कि आप टेम्परेचर सेल्सियस में देखना चाहते हैं कि फ़ारेनहाइट में देखना चाहते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन की बात करते हैं सेट सेंसर्स। तो इसमें आपको दिख रहा है नॉर्मल मोड, ट्रेलर मोड। तो नॉर्मल मोड मतलब है कि गाड़ी आपकी बिल्कुल नॉर्मली बिहेव करेगी, मतलब इसमें सेंसर्स और मतलब नॉर्मली होंगे। और ये ट्रेलर मोड आपको दिख रहा है। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो नेक्स्ट ऑप्शन है क्लॉक सेटिंग्स। तो मतलब ये आप अपने क्लॉक का टाइम, जो आपका MID में टाइम आता है, आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, डेट को, क्लॉक को, और आपको कौन से फॉर्मेट में रखना है, ट्वेल्व आवर फॉर्मेट की ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट। तो अब बैक होते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, डोर लॉक। तो ये डोर लॉक, तो इसमें आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं door unlock, auto lock, auto unlock, alarm. तो पहला ऑप्शन है डोर अनलॉक।
तो इस पर विजिट कर हम लोगों ने तो ऑल डोर्स ड्राइवर डोर्स। तो जब आप अपनी स्मार्ट की से लॉक अनलॉक का बटन दबाएंगे तो इसमें बता रहा है कि अनलॉक पे सारे डोर्स ओपन होने एक बार प्रेस करने पे कि सिर्फ ड्राइवर डोर ओपन होना। तो मैंने ऑल डोर्स कर रखे हैं। अगर आपको ड्राइवर डोर आपने सेट कर रखा हुआ है और आपको सारे डोर्स खोलने हैं एक बार में, तो आपको दो बार बटन प्रेस करनी पड़ेगी। अब बात करते हैं ऑटो लॉक की। तो इसमें मैनुअल लॉक मतलब जब आप गाड़ी चलते समय आप खुद जब लॉक करेंगे तभी गाड़ी लॉक होगी कि स्पीड से। जैसे ही ट्वेंटी के ऊपर जाते हैं कार के लॉक सारे डोर्स अपने आप लॉक हो जाते हैं। तो मैंने स्पीड सिंक्रो कर रखा हुआ है। अब ऑटो अनलॉक की बात करते हैं। तो इसमें मैं सिंक्रो ऑफ कर रख करना चाहते हैं तो सिंक्रो ऑफ कर सकते हैं, या जब आई जी ऑफ सिंक करना चाहते हैं तो आई जी ऑफ सिंक कर सकते हैं। तो अभी सिंक्रो ऑफ मिला, सिंक्रो वाला ऑप्शन अभी ऑन नहीं है, आई जी ऑफ सिंक है। तो बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, अलार्म। तो अलार्म्स आप गाड़ी के ऑन रखना चाहते हैं कि ऑफ रखना चाहते हैं, एंटी थेफ्ट अलार्म। तो ये उस बारे में एंटी थेफ्ट नहीं, जैसे कि आपने कार खोली तो आपका बीप करती जो कार, उसके बारे में कि आप वो बीप रखना चाहते हैं कि ऑफ करना चाहते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। नेक्स्ट ऑप्शन है लाइट्स। तो लाइट्स इधर पे दिखा रहा है foot lights, lane change. Foot lights पे जाते हैं, light synchro, door synchro off. तो लाइट सिंक्रो का जो ऑप्शन है वो तब इनेबल होता है जब आप अपनी हेडलाइट्स ऑन करेंगे, ये ऑप्शन तब इनेबल होगा, तब आपकी फुट लाइट्स ऑन हो जाएंगी। और ये डोर सिंक्रो भी सेम है। डोर सिंक्रो तब होगा जब आपकी डोर खुलेगा, तब भी आपकी लाइट्स ऑन हो जाएंगी। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट ऑप्शन की, लेन चेंज ऑन या ऑफ रखना चाहते हैं उस बारे में है। अब बात करते हैं एंटी थेफ्ट की, जो मेन है। शॉक सेंसर्स, एक ऑप्शन आपको दिख रहा है shock sensors P, shock sensors F. तो शॉक सेंसर्स पे जाते हैं। जो ये ऑप्शन है ये इसमें आप, आप मतलब शॉक सेंसर्स ऑन रखना चाहते हैं कि ऑफ रखना चाहते हैं उस बारे में है। और ये मैंने ऑन कर रखे हैं। और शॉक सेंसर्स पी, इसमें भी लेवल्स दे रखी है, किस हिसाब से मतलब लेवल्स इसमें आपको 15 तक लेवल मिलेगी। लेवल 15 मैंने इनेबल कर रखी है। इसमें अगर आपको आपकी कार में कोई हल्का सा ऐसे भी करेगा तो आपकी कार 6 बार बीप करेगी।
शॉक सेंसर्स एफ में भी यही है, तो उसमें भी लेवल 15 तक मैंने कर रखा है। और अब एयर कंडीशनर की बात करते हैं, standard mode, economy mode, comfort mode. तो अभी मैंने स्टैंडर्ड मोड में कर रखा है अपने एयर कंडीशनर। बात करते हैं डिस्प्ले आइटम, कार कलर, मतलब जैसे कि आपको दिख रहा होगा तो पहला ऑप्शन आ रहा है कार कलर। तो कार कलर आपको कई सारे कलर्स दिखते हैं, white, silver, pink, blue, brown. तो ये इंडिकेट कर रहा है कि मतलब जैसे आप कोई डोर ओपन करते हैं तो जब कार इंडिकेट करती है कि डोर ओपन है या बूट ओपन है, तो उस कार का कलर जो होता है वो ये बता रहा है। आप कोई भी कलर कर सकते हैं। कैलेंडर आप ऑन रखना चाहते हैं, ऑफ रखना चाहते हैं। कैलेंडर फॉर मतलब कैलेंडर कैसे रहेगा, डेट पहले आगे रहेगी, डेट मंथ ईयर की ईयर मंथ डेट, इस बारे में है। Fuel eco history, time display, drive cycle. अभी टाइम डिस्प्ले मेरा हो रखा है आइडलिंग डिस्प्ले। तो आइडलिंग जैसा कि आप देख सकते हैं, आइडलिंग मतलब व्हीकल आइडल। स्मार्ट हाइब्रिड जो कि सुजुकी से बुलाता है उस बारे में इंफॉर्मेशन है कि आप वो अपनी MID पे मतलब वो ऑप्शन आने, वो नोटिफिकेशन आने देना चाहते हैं कि नहीं, उस बारे में। तो अब लास्ट ऑप्शन है आइडलिंग वार्न, आइडलिंग वार्न। तो ये डिस्प्ले पे आना चाहता है, मतलब आप चाहते हैं कि डिस्प्ले पे नोटिफिकेशन आए तो ऑन करना, वरना ऑफ। तो अभी मेरा ऑन है। तो यही थी कुछ सेटिंग्स। इसके बाद है इको लाइटिंग। इको लाइटिंग जैसा कि आपको दिख रहा है ऊपर ग्रीन कलर की लाइटिंग आप देख सकते हैं। तो इको लाइटिंग में अगर आप जाएंगे तो इसमें दे रखा है 3 कलर्स, ब्लू ऑलवेज। तो 3 कलर्स मेरा सेट है। तो 3 कलर्स ये जो आपको इको लाइटिंग दिख रही है ये ब्लू कलर की में आती है जब कार हम लोग की चलती है, वाइट होती है, ग्रीन होती है और ब्लू ऑलवेज। अगर ब्लू ऑलवेज हम लोग जाएंगे तो आप देखिएगा ग्रीन लाइट ब्लू हो जाएगी, देख सकते हैं ब्लू हो गई ग्रीन लाइट उस बारे में। तो अभी हम लोग 3 कलर्स कर देते हैं। तो अभी ब्लू से ग्रीन में चेंज हो गई है। डिफ़ॉल्ट मतलब आप कि आपने जो जो सेटिंग्स आपने आपसे मतलब अपडेट करी है वो बिल्कुल फैक्ट्री डेटा रीसेट हो जाएगा पूरा, जो जो आपने करी है वो पूरा रीसेट हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा सब। तो यही थी कुछ सेटिंग्स हम लोग की MID की Baleno और Ciaz में। Baleno में एक ऑप्शन और होता है फॉलो मी। फॉलो मी का ये सीन है कि अगर आपने वो ऑप्शन में अगर इनेबल कर रखा हुआ है तो जैसे कि आप कहीं मॉल वगैरह में खड़े हैं, अंधेरा सा है, तो अगर आप बोलेंगे फॉलो मी Baleno तो उसकी हेडलैम्प्स और टेल लैम्प्स जल जाएंगी 30 सेकंड्स के लिए। तो ये होता है, ये जो कि ये Ciaz में अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ Baleno में अवेलेबल है।
और ये हम लोग के MID के अलग अलग इंटरफेसेस, वॉलपेपर्स। ये टॉर्क और पावर दिखाता है। ये तब दिखाता है जब कार स्टार्ट होती है। अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए अभी मैंने कार स्टार्ट कर दी है। जब हम लोग एक्सेलरेट करेंगे तो टॉर्क और पावर बढ़ता है। तो अभी मैंने आपको दिखाया। दूसरा वॉलपेपर ये है, इंजन मतलब कितनी बैटरी आपकी, कितनी पावर सेव हो रही है। तीसरा प्लेट, और ये हम लोग को average fuel to empty range दिखाता है, मतलब आपकी कार में जितना फ्यूल है उसमें कितनी देर तक, मतलब कितने किलोमीटर्स चल सकती है एवरेज। और इसके बाद ड्राइविंग टाइम, मतलब कितना फ्यूल सेव हुआ है आपकी गाड़ी जब आइडल पोजीशन में रही थी। और ये क्लॉक, और वापस वही इंटरफेस। तो अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.